नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, आज मैं आपको जो खबर देने जा रहा हूं उसे जानकर आप बेहद ही ज्यादा खुश होने जा रहे हैं। जी हाँ, बहुत ही बड़ी खबर है भारत के लिए और बहुत ही बड़ी जीत हाथ लगी है भारत के। जितनी बड़ी ये जीत है ना, उतनी ही बड़ी हार है ये चीन के लिए। असल दोस्तों, आपको याद होगा अब से कुछ पांच दिन पहले, स्क्रीन पर आप देख सकते हैं उस वीडियो को, ये मैंने वीडियो बनाई थी और मैंने बताया था कि भारत 10 ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बनकर रहेगा। हालांकि बहुत सारे लोगों ने हेट कमेंट किया कि जी ये तो होना असंभव है, भारत कभी 10 ट्रिलियन नहीं पहुंचेगा। लेकिन मैंने आपसे कहा था कि भारत की डेस्टिनी है इकोनॉमिक सुपर पावर बनना, भारत को रोका नहीं जा सकता। साल छह महीना भारत लेट जरूर होगा, लेकिन भारत वहां पर पहुंचकर रहेगा। और मेरी कही ये बात आज पूरी तरीके से सत्य साबित होती जा रही है। चलिए बिना समय गवाए वीडियो को शुरू कर लेते हैं और जान लेते हैं अपनी इस खबर को। तो दोस्तों, जब मैंने 10 ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी वाली वीडियो बनाई थी तो मैंने उसमें बताया था कि जी सेवन की मीटिंग हुई थी, यानी अब से एक डेढ़ हफ्ता पहले, और उसमें यह तय हुआ था कि चीन की जो आर्थिक शक्ति है वो बहुत तेजी से बढ़ी है। ऐसे में जी सेवन के जो ताकतवर देश हैं, जैसे कि अमेरिका, ब्रिटेन, जापान, इसके अलावा जर्मनी, यूके, इन सभी ने तय ये किया कि चीन की इस ताकत को कम करने के लिए सबसे बेहतर उपाय होगा सैंक्शन, यानी कि हम चीन पर अलग-अलग मुद्दों को लेकर प्रतिबंध लगाए, जैसे कि उइगर मुस्लिम को लेकर कुछ प्रतिबंध लगा दे, साल छह महीने बाद हांगकांग के प्रदर्शनों को लेकर प्रतिबंध लगा दें, फिर मानवाधिकार उल्लंघन को लेकर प्रतिबंध लगा दें, जिससे कि चीन की जो इकोनॉमिक माइट है वो बहुत तेजी से कम होगी। और मैंने तभी आपसे कहा था कि यही भारत के लिए मौका होगा, क्योंकि चीन से सारी कंपनियां भागनी शुरू हो जाएंगी और वह भारत ही आएंगी। लेकिन तब बहुत से लोगों ने कहा कि जी नहीं, भारत तो आएगी नहीं, ये जाएंगी वियतनाम, इंडोनेशिया, थाईलैंड और इसके अलावा मलेशिया, भारत ये नहीं आने वाली। लेकिन जिन लोगों ने ये बात कही थी आज वो गलत साबित हो चुके हैं। दरअसल आज ही खबर निकलकर सामने आई है कि चीन के अंदर सैमसंग कंपनी का एक बहुत बड़ा डिस्प्ले प्लांट था। कितना बड़ा था, इसमें दस हजार से ज्यादा लोग काम करते थे। समझ सकते हैं कितना बड़ा प्लांट होगा ये। और इससे पूरी दुनिया में डिस्प्ले एक्सपोर्ट की जाती थी। यहां तक कि जो एप्पल के आईफोन होते हैं ना, उनके अंदर भी सैमसंग का ही पैनल लगा होता है। तो आप समझ सकते हैं कि कितने बड़े लेवल पर यह काम करती थी। तो अब सैमसंग ने अनाउंस ये किया है कि वो चीन से अपना ये प्लांट उखाड़ रही हैं। और कहां लगेगा ये? भारत में। भारत में कहां पर? नोएडा में। दरअसल नोएडा में ही सैमसंग ने अब से डेढ़ साल पहले एक फैक्ट्री का निर्माण किया था, जो आज की तारीख में दुनिया की सबसे बड़ी मोबाइल फैक्ट्री है। तो वहीं पर ही उसके बराबर में ही एक नई फैक्ट्री का निर्माण किया जाएगा, जहां पर सैमसंग डिस्प्ले बनाएगा और ना सिर्फ बनाएगा बल्कि दुनिया भर में एक्सपोर्ट करेगा भी। ये पूरी तरीके से ऑफिशियल खबर है, स्क्रीन पर आप आर्टिकल भी देख सकते हैं।
ऐसे में इससे भारत को बहुत फ़ायदा मिलेगा। एक तो फ़ायदा भाई एम्प्लॉयमेंट होगी बहुत तेज़ी से, दूसरा फ़ायदा होगा कि भारत से चीज़ें एक्सपोर्ट होंगी तो भारत की जो इकोनॉमिक पावर है वो बढ़ेगी। लेकिन जो सबसे बढ़िया फ़ायदा ये होगा कि दूसरी जो कंपनियां चीन से निकलकर ये देख रही हैं कि हम कहाँ पर शिफ्ट करें अपना प्लांट, तो उनके लिए भारत एक बेहतर ऑप्शन दिखेगा, क्योंकि वो देखेंगे कि जब सैमसंग जैसी बड़ी कंपनी भारत में इतना बड़ा प्लांट लगा रही है तो इसका मतलब यहाँ पर बिजनेस करने का आसान तरीके मौजूद हैं, तो इसलिए वो भी भारत का रुख करेंगी। तो इसलिए इसे भारत के लिए एक बहुत बड़ी जीत के तौर पर इस समय देखा जा रहा है और चीन की ये बहुत बड़ी हार है, क्योंकि सैमसंग लगातार चीन से बाहर जा रही है। और सैमसंग आपको बताऊं चीन के अंदर लाखों लोगों को रोजगार देती थी, लेकिन आज कुछ हजार में सिमट कर रह गया है। क्यों? क्योंकि या तो सैमसंग ने अपना जो प्लांट है कोरिया में जो उनका देश है वहां पर शिफ्ट कर लिए हैं, या ज़्यादातर को वो भारत में ले आए हैं। लेकिन मेरा एक छोटा सा कंसर्न है जिस पर केंद्र सरकार को ध्यान जरूर देना चाहिए, और आप भी अपना व्यू दीजिएगा कि जितनी भी बड़ी कंपनियां इस समय भारत में आ रही हैं, टेस्ला, एप्पल, इसके अलावा किया मोटर्स और एलजी और सैमसंग, ये सारी की सारी चार राज्यों में सिमट कर रह रही हैं, या तो कर्नाटक या फिर महाराष्ट्र या फिर आपको मिलेगा तमिलनाडु या फिर चौथा है उत्तर प्रदेश। इनके अलावा ज़्यादातर राज्यों में नहीं जा रही हैं। हालांकि मैं खुद यूपी से हूं, लेकिन मुझे लगता है कि हमें चीन वाला काम नहीं करना चाहिए। चीन ने क्या किया और ज़्यादातर देश क्या करते हैं कि अपने दो तीन स्टेट में ही सारी इंडस्ट्री रख लेते हैं, जिससे कि इनइक्वालिटी बहुत तेज़ी से बढ़ती है। यानी किसी राज्य में बहुत गरीब हो जाएंगे, किसी राज्य में बहुत अमीर हो जाएंगे। ऐसे में जो केंद्र सरकार है, जो छोटे राज्य हैं जैसे कि हिमाचल, झारखंड, इसके अलावा हरियाणा, इनका सपोर्ट करे, इनके लिए बार्गेनिंग करे विदेशी कंपनियों से कि इनके यहाँ पर भी आप प्लांट लगाइए, जिससे कि इक्वालिटी रहे यहाँ पर। अगर आप आज की तारीख में देखेंगे तो दो ही राज्य हैं जिनके अंदर कड़ी टक्कर है, महाराष्ट्र और यूपी। दोनों के बीच में रेस है इस समय कि कौन पहले वन ट्रिलियन इकोनॉमी बनेगा। लेकिन जो बाकी छोटे राज्य हैं हमें उन्हें भी इक्वल मौका ही देना चाहिए। हालांकि आपका इस पर क्या व्यू पॉइंट होगा कमेंट करके मुझे जरूर बताना, वीडियो को शेयर करना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। फिलहाल वीडियो में इतना ही। Thank you.